मैं हूं Abhishek Bareth और आप देख रहे हैं धमचक डॉट कॉम। आप पुलिस से कभी-कभी कुछ सवाल पूछना चाहते हैं लेकिन हिचकते हैं, और पुलिस से कुछ वो सवाल जो आम आदमी के रूप में पूछना चाहते हैं वो आप पूछ नहीं पाते। वो सवाल आज हम आपके लिए आपकी जानिब से पुलिस से पूछने वाले हैं। पूर्व पुलिस अधिकारी हमारे साथ में हैं भवानी सिंह चारण। पूर्व पुलिस निरीक्षक भवानी सिंह चारण हमारे साथ में हैं। सवालों के दायरे में होंगे और वो सवालों के जवाब देंगे, उन तमाम सवालों के जवाब देंगे जो आप अक्सर पुलिस से पूछना चाहते हैं। एक तो सबसे पहला सवाल जो है वो ये है हमारा आपसे, सवाल ये है कि आप ह्यूमन राइट वायलेशंस पुलिस में नहीं देखते हैं क्या?
देखिए अभिषेक जी, मेरा ये सोच है ह्यूमन राइट के बारे में। के पी एस गिल पंजाब के पूर्व डीजीपी साहब ने एक बार कहा था कि all human right commission in the world, not only in the Rajasthan, in the in the world are front line organisation of the terrorist. ये उग्रवादियों के अग्रिम संगठन है। ह्यूमन राइट, आरटीआई, ये ऐसी चीज़ें हैं जो पुलिस को कमज़ोर करती जा रही हैं। इनकी वजह से पुलिस की का मनोबल गिर रहा है, दिन प्रतिदिन मनोबल गिराते जा रहे हैं। आज ये देखिए कि आज एक आदमी अपराध करके थाने में आ गया और थाने के गेट में आने से पहले या पुलिस की कस्टडी में आने से पहले उसके ह्यूमन राइट शुरू हो जाते हैं, जो गलत है। हमारे ये निर्देश हो, है, आज भी हैं, पहले भी होते थे कि मुलजिम को स्वच्छ हवा मिलनी चाहिए, पंखा मिलना चाहिए, कूलर मिलना चाहिए, पानी नहाने की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था होनी चाहिए। तो ह्यूमन राइट को यह नहीं दिख रहा है कि उस मुलजिम के घर में तो स्वच्छ पानी की व्यवस्था है, बिसलेरी की व्यवस्था है क्या, उसके घर में पंखा है, उसके घर में एसी है, और थाने में आते हैं उसके ह्यूमन राइट लागू हो जाते हैं। इतना बड़ा संगीन अपराध करके आते हैं, मर्डर करके आते हैं, और थाने में आकर वो अपने आप को सुरक्षित समझते हैं और उसके ऊपर ह्यूमन राइट लागू हो जाते हैं। मैं इसके बिल्कुल खिलाफ हूँ। मैं
लेकिन है तो एक लोकतांत्रिक व्यवस्था, आम आदमी के लिए बनाई गई चीज़ है, तो आप इससे सिर्फ पुलिस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं।
मैं पुलिस को प्रोटेक्ट नहीं कर रहा, जो बात जो बात वास्तव में प्रैक्टिकली है वो बात कर रहा हूँ। पुलिस में कोई ह्यूमन राइट के वायलेशन नहीं हो रहा है। ये एक प्रकार की सोची समझी चाल के तहत पुलिस का मनोबल गिराने के लिए एक चाल है लोगों की।
हमारे पास आंकड़े हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। आंकड़े जो हैं वो ये कहते हैं कि अब तक 2010 से लेकर 2016 तक पाँच सौ सत्तानवे जो डेथ हैं डेथ नहीं कहेंगे हम इनको, किलिंग कहेंगे, कस्टोडियल किलिंग जो है वो पुलिस के कस्टडी में हुई है और उनमें से सत्तानवे जो हैं उनमें सिर्फ सड़सठ जो है उनको ट्रॉमा की जो स्थिति है उसमें भी वो क्रिटिकल ट्रॉमा हम मान सकते हैं, और ऐसा ऑटोप्सी रिपोर्ट में, ये भारत सरकार की रिपोर्ट है। तो आप ह्यूमन राइट वायलेशन तो करते हैं?
मेरा मैं आपको बताऊं, अभी सरदार शहर में एक वाकया हुआ, वो उसके ऊपर छियालीस या छत्तीस कुछ चोरी के मुकदमे उस मुलजिम के ऊपर दर्ज थे। चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया, गांव वालों ने उसको पीटा, बहुत अच्छी तरह पीटा, वो बेहोश हो गया। पुलिस को सूचना मिलती है, पुलिस वहाँ जाती है और जाकर के सीधे उसको हॉस्पिटल में भर्ती करा देती है। उसके काफ़ी चोटें थी, वो कुछ दिन हॉस्पिटल में दवाई लेके वापस चला गया। पुलिस को पता चला कि वापस वो आदमी आ गया, तो उसको मुकदमे में वांछित था, पकड़ के ले आई। थाने में आकर के वो मर जाता है। अब थाने में उसके एक हाथ नहीं लगाया, उसकी रिपोर्ट ये कहती है कि इसकी चोटें हैं वो बहुत पुरानी हैं, लेकिन आदमियों को तो मौका मिलना चाहिए, आपराधिक किस्म के लोग हैं, वो पुलिस के खिलाफ तैयार बैठे हैं, गिद्ध की तरह नज़र दबाए बैठे बैठे रहते हैं कि कहाँ पुलिस कोई गलती हो या गलती दिखे, सो कॉल्ड गलती दिखे और हम उसको उछालें। ऐसे ही ज़्यादातर क्या होता है, ज़्यादातर लोग एक्सीडेंट के अंदर आ, कुछ वायलेशन हो गई, लोगों ने ड्राइवर को पीट दिया, बुरी तरह पीट दिया, पुलिस उसको लेके आ गई और उसके अंदरूनी कोई चोट ऐसी लग गई वो, और वो अस्पताल में जाके मर गया या पुलिस थाने में आके मर गया, माथे पुलिस के चढ़ गया, लेकिन वो पुलिस ने नहीं मारा उसको। ये सब आंकड़े गलत हैं। हालांकि पुलिस प्रेशर में आकर के 302 आईपीसी में मुकदमा भी दर्ज कर लेती है, प्रेशर में आकर के और कैसे भी मानो उसको गिरफ्तार भी कर लेती है। लेकिन आप ये बताइए कि आज तक पुलिस कस्टडी में कितने लोग मारे गए, लोग कथित मारे गए लोगों के आ, सजा हुई है, बताइए आप।
मैं आपको एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट दिखा देता हूँ जो 2015 का आंकड़ा है, और इसमें ये कहा गया है कि जो डेथ्स हुई हैं, जो किलिंग, जिनको कस्टोडियल किलिंग कहा जाता है पत्रकारिता का भाषा में, तो उसमें 24 घंटे के दौरान आपको मुलजिम को मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है, और उसमें से सड़सठ जो जो हमने आपको पहले ही बताया था कि ट्रॉमा, जो फिजिकल ट्रॉमा है वो बहुत ज़्यादा थी उसमें, तो उसमें 24 घंटे के दौरान आप पुलिस जो है उन्होंने सड़सठ लोगों को जो 2015 का आंकड़ा है उसमें पेश ही नहीं किया गया था, तो आप इसको कैसे कहेंगे?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है कि वो तो सुप्रीम कोर्ट के निर्देश हैं कि किसी भी मुलजिम की गिरफ्तारी होने के चौबीस घंटे के अंदर पहली बार पेश कर दिया जाए, आगे कोर्ट से।
फिर भी सड़सठ लोग मारे गए।
मारे गए वो अन्य कारणों से मारे गए हैं। मैं इसे इत्तेफाक नहीं रखता कि पुलिस ने उनको मारा है।
आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रिपोर्ट से इत्तेफाक नहीं रखते हैं?
इत्तेफाक रखता हूँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, बनाने वाले तो यही हैं, सो कॉल्ड तथाकथित नेता, तथाकथित का एक्टिविस्ट, तथाकथित मानवाधिकार आयोग के एक्टिविस्ट, यही बनाने वाले हैं। मैं इसको आपको जस्टिफाई करता हूँ कि 24 घंटा में पुलिस क्यों नहीं करेगी पेश, पेश करती है, गिरफ्तारी होने के 24 घंटे के अंदर पहली दफ़ा कोर्ट के न्यायालय के समक्ष पेश करती है।
जब भारत में ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं तो ह्यूमन राइट्स इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि 1976 का एक मामला है जिसमें पहली बार मीडिया अटेंशन गया था, एक एक्टिविस्ट को आ, मारा गया और वो रिपोर्ट मैं आपको पढ़ के सुना सकता हूँ। और ये था कि ड्यूरिंग द इमरजेंसी, छिहत्तर में इमरजेंसी का पीरियड था, आपातकाल था, और ये मार्च उन्नीस सौ छिहत्तर की बात है। और इसमें पुलिस की सबसे बड़ी ब्रूटैलिटी जो है वो सामने आई थी। इसमें एक सत्याग्रही थे, एक्टिविस्ट थे, उनको उनके खिलाफ कोई केस रजिस्टर नहीं था और उनके साथ में जो ब्रूटलिटी हुई थी, जो बर्बरता हुई थी, वो पहला मामला था जो उछल कर सामने आया था। अब तो हालांकि बहुत ज़्यादा मीडियम्स हैं, आप मीडिया की रेंज में होते हैं, लोगों की पकड़ में भी होते हैं, लेकिन उसके बाद में ये जो मामला आया तो इसमें जो ब्रूटैलिटी थी, मेरे समझाने का ये मेरा मकसद ये है कि मैं आपको समझा सकूं। इसके बाद में हम आपको, क्योंकि आप फौज में भी रहे हैं, आपने आर्मी में भी सेवाएं दी हैं, तो आप सौरभ कालिया के साथ में भी ऐसा हुआ था। जब ये घटना हो रही थी 1976 में, तो सौरभ कालिया, कैप्टन सौरभ कालिया की बात कर रहा हूँ मैं, जो कारगिल वॉर के दौरान पाकिस्तानियों ने उन्हें मारा था और उनके साथ में भी ब्रूटैलिटी हुई थी, बर्बरता हुई थी, ठीक है। तो एक तरफ क्या हम ह्यूमन राइट्स की तरफ देखते हैं और एक तरफ हिंदुस्तान में ही पुलिस ऐसा कर रही थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि 1976 के बाद में ये मामले थम गए।
नहीं नहीं, ह्यूमन राइट, जहाँ तक ह्यूमन राइट का सवाल है और आप जैसे कह रहे हैं कि उसके उसके साथ में बहुत गलत हुआ था, ये उस टाइम की क्या परिप्रेक्ष्य रहा होगा वो घटना मेरे को याद नहीं है, ध्यान नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए।
ऐसा एक सिंक्रोनाइजेशन हमने बनाया कि 1976 में जब ऐसा हुआ था तो हमारे देश में एक वीर ऐसे पैदा हुए थे सौरभ कालिया, जिन्होंने आगे चल के 22 साल की उम्र में उनके साथ में भी ब्रूटैलिटी हुई। तो हम उस ब्रूटैलिटी को गलत मानते हैं। अब तब हम ह्यूमन राइट्स की तरफ देखते हैं, है ना, वैश्विक मंच पर, लेकिन पुलिस जब हिंदुस्तान के अंदर ऐसा कर रही थी तब हम ऐसा नहीं सोच रहे थे।
ऐसा है, पाकिस्तान में ऐसा संभव है, भारत में ऐसा संभव नहीं है। और मैं आपको बार बार, मैंने पहले भी कहा था, पुनः कह रहा हूँ कि भारत में पुलिस जो है बहुत संवेदनशील है ऐसे मामलों में। हाँ, मैं आपको यहाँ ये भी कहता हूँ कि यदि किसी गार्जियन समझ अपने आप को गार्जियन मानती है पुलिस और किसी को धमका दिया या किसी को दो थप्पड़ मार दिए तो मानवाधिकारों का वायलेशन नहीं कैसा कर जा सकता।
नहीं सर, धमकाने जैसी बात नहीं, मेरे पास जो रिपोर्ट है उसमें उसमें जो है, हाँ।
और मैं आपको बताऊँ, आप लिसन मी, मैं आपको ये कह रहा हूँ, एक्सीडेंट में एक बार कहीं भयंकर एक्सीडेंट हो गया, लोगों ने उस आदमी को पीटा, ड्राइवर को पीटा, डंडों से, लाठी से, सरियों से पीटा, पुलिस ले आई और पुलिस थाने में आके वो मर गया और वो माथे पुलिस के आ गया। उसके बाद में सब पूरे गीत गाए जाते हैं, उसका पोस्टमार्टम भी किया जाता है, उसकी न्यायिक जांच भी बैठाई जाती है। तो वो पूरा का पूरा पुलिस के सिर माथे चढ़ गया कि पुलिस ने इसको पीटा। पीटा किसने था? पब्लिक ने पीटा था, नाम पुलिस का आ गया। और पुलिस के खिलाफ आपराधिक किस्म के लोग तैयार बैठे रहते हैं, ये सो कॉल्ड तथाकथित नेता, तथाकथित एक्टिविस्ट तैयार बैठे रहते हैं और वो पुलिस को बदनाम करते हैं। पुलिस जितनी आप समझ रहे हो उतनी पुलिस बुरी नहीं है।
ये हमारा मत नहीं है, हम जनता जनता की जानिब से आपसे सवाल सवाल पूछ रहे हैं और उन सवालों में जैसे आपने कहा कि ब्रूटलिटी जैसी कोई बात नहीं है, उन्हें राइफल की बट से पीटा गया था, जिनकी जिनका उदाहरण मैंने आपको दिया उन्नीस सौ छिहत्तर का उदाहरण, और ऐसा हुआ है, बहुत बार हुआ है, लेकिन हम एक उदाहरण में, हाँ,
आप मेरी, आप मेरे आप सुनिए, आप मेरे सुनिए, क्या व्यक्तिगत क्या हित थे सब उस पुलिस ऑफिसर के जो उसने उसको बट से पीटा, क्या उसकी व्यक्तिगत क्या था ये बताइए, क्यों क्यों पीटेंगे?
ये मान, मानसिकता क्यों है, यही हम जानना चाहते हैं।
क्यों नहीं? को, कोई मानसिकता नहीं है पुलिस की, पाशविक मानसिकता नहीं है। मैंने लंबी सर्विस पुलिस की करके आया हूँ, एज ए Sub inspector मैं भर्ती हुआ था, इंस्पेक्टर से मैं रिटायर हुआ हूँ और मैंने बड़े बड़े थानों में एस एस ओ रहा हूँ। ऐसी कोई मानसिकता नहीं है, बनाई गई है, ये तथाकथित मानसिकता है, ये बीमार मानसिकता है लोगों की, पुलिस की नहीं है।
लेकिन
पुलिस नहीं पीटती है, क्यों पीटेगी पुलिस? एक बात बताइए कि यदि आपसे मेरी कोई व्यक्तिगत रंजिश है तो ये समझ में आती है कि हो सकता है कि मैं बदला लेने की भावना से किसी का दुराग्रह है मेरे में तो वो कर लेता हूँ। भाई क्यों पीटेगी आप बताओ?
एक एक सवाल ये भी है कि आप Indian army में भी आपने सर्व किया, आप Indian army में भी रहे हैं, तो Indian army को जो आ, मतलब लोगों से प्यार मिलता है उसका प्रतिशत अगर हम आंकें, सर्वे और रिपोर्ट्स और अध्ययन जो हुए हैं उसमें सत्तावन फ़ीसदी और पुलिस के लिए सिर्फ महज पच्चीस फ़ीसदी लोग पुलिस में भरोसा करते हैं, ऐसा क्यों?
पुलिस की आवश्यकता सबको है, पुलिस लाइक कोई नहीं करता। आर्मी का जहाँ तक सवाल है, आर्मी की पब्लिक डीलिंग नहीं है। आप जहाँ जहाँ आर्मी डिप्लॉय होती है, चाहे वो बाढ़ में भी आर्मी आ जाए, सवाल खड़े करने वाले उसके खिलाफ भी कर देते हैं कि आर्मी ने वो वो कर दिया, आर्मी ने वो कर दिया, ऐसे कहते ही हैं। बाकी आर्मी जैसा ऑर्गेनाइजेशन पुलिस नहीं है, ये बात मानता हूँ। आर्मी बहुत ही अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, कंपेरेटिवली पुलिस इतनी संसाधन से युक्त नहीं है। और आर्मी की
संसाधन या सोच,
सोच दोनों की ठीक है, सोच में कोई कमी नहीं है। हमारी सोच, हमारी जब कहता हूँ मतलब पुलिस की सोच बहुत हाई है, बहुत अच्छी सोच है।
लेकिन पुलिस में भी जातिवाद देखने को मिलता है, आपने कभी झेला है?
हाँ, मैंने झेला है जातिवाद, मैंने झेला है। पुलिस ऑफिसर्स के अंदर ये कहीं न कहीं घर करके आने लग गया है और उस जातिवाद के चलते होता यूँ है कि आपको मैं एक बात बताऊं कि जैसे मैं जिस जाति से बिलोंग करता हूं वो जाति है कायम खानी जाति हैं, ये अपना काम दिखा करके और आ, आगे बढ़े हैं। बाकी जाति है वो जाति आधार पे, हालांकि वो जाति आधार का कोई मेरे को मेरे समझ में ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन मैं इस जाति का हूँ, मेरे पुलिस अधीक्षक महोदय उसी जाति के हैं तो मेरे बल्ले बल्ले हो गई, और दूसरी जाति के हैं तो वो गलत गलत हो गया उसके साथ में। यहाँ तक कि जातिवाद के में पुलिस जो है काफ़ी आगे बढ़ चुकी है, इसको रोकने की आवश्यकता है। और इसको कौन रोके? इसको हमारी सोच रोके, गवर्नमेंट रोके, ऐसी व्यवस्था करे कि जातिवाद पुलिस पे हावी नहीं हो।
पुलिस पर राजनीति भी हावी है क्या?
बिल्कुल सरासर गलत है। मैं बड़े बड़े थानों में रहा हूँ और बड़े बड़े नेताओं के इलाके में ऐसे सो रहा हूँ। मेरे पर कभी भी किसी भी नेता ने, किसी भी राजनीतिज्ञ ने यह कभी नहीं कहा कि आपको यह काम करना ही पड़ेगा।
मैं राजेंद्र जी राठौड़ के इलाके में एस एस ओ रहा हूँ, सुरेंद्र पाल सिंह जी टीटी के इलाके में एस एस ओ रहा हूँ और दौलत राज समेजा के इलाके में रहा हूँ, निहाल चंद मेघवाल जो केंद्रीय मंत्री रहे हैं उनके इलाके में रहा हूँ, ज्ञानदेव आहूजा जब उनकी सरकार थी वहाँ पे उस टाइम उनके इलाके में रहा हूँ। मैंने कभी भी मेरे को किसी भी नेता ने ये नहीं कहा कि आप ऐसा काम आपको करना ही पड़ेगा। हाँ, ये भी है कि मैं हमेशा मेरी वहाँ से उस थाने से बाहर निकलने के लिए हमेशा तैयार रहता था। मैं किसी थाने में बारह महीने से ज़्यादा नहीं टिका। हो सकता है मेरे को हटवा दिया हटवा दिया गया हो, वो बात अलग है, लेकिन मेरे पे ऐसा कभी प्रेशर नहीं आया।
आपके बेल्ट्स के नाम भी बहुत अजीब होते हैं, आन मिलो सजना, गुल्ली डंडा, तो इन नामों से ही कुछ मतलब झलकता है और आम जनता ज, ज,
हाँ मैं समझ हाँ हाँ मैं समझ गया आप किस आन मिलो सजना की बात करते हैं। हाँ, पहले कभी होता था, राजा महाराजा टाइम पे ऐसा होता था, सख्ताई करने के लिए ऐसा कुछ डरा डराने धमकाने के लिए ऐसा होता था, नहीं आज के परिप्रेक्ष्य में ये सब गौण है, ऐसा कुछ नहीं है।
एक लड़की को पीटती है पुलिस, एक एसएचओ जो है वो वायलेशन है, जो आपके राइट्स हैं उनका वायलेशन कभी कोई नहीं करता है, लेकिन आप जो आम आदमी के राइट्स हैं उनका वायलेशन करते हैं। एक एसएचओ है वो सीकर में एक बड़ा आंदोलन आपने देखा और वो अब भी चल रहा है। तो एक एसएचओ है वो एक लड़की को पीटते हैं, पांच मीडिया कर्मी वहाँ खड़े हैं, बाल पकड़ते हैं, घसीटते हैं।
जब कहीं भी ऐसी कोई होती है और डिस्पर्स करने का आदेश मिलता है, भीड़ उग्र हो जाती है, तो ऐसे में ये कोई स्त्रीलिंग और पुलिस पुलिंग नहीं देखी जाती। उस अधिकारी का कर्तव्य है कि जल्दी से जल्दी भीड़ को यहाँ से हटाया जाए, वो लड़का हो चाहे लड़की हो, किसी भी तरह से शक्ति का प्रयोग करके, बल प्रयोग करके उसे हटाया जाए। अब इसको तो मीडिया ले के उठ गई कि साहब वो इस लड़की थी, अभी वो आदमी देखता है, पहले पहचानता है क्या लड़की है इसलिए मैं इसके साथ में अवकाश कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, उसको इतना सोचने का टाइम ही नहीं है। हाँ, लाठी चार्ज में लाठी तो पुलिस चलाएगी, अब इसको बर्बरता आप कहोगे तो वो आपकी डिक्शनरी के शब्द हैं वो।
क्या मतलब पुलिस के पास में एक मैग्नीफाइंग ग्लास नहीं है, वो नहीं देखती है?
कैसे जब भीड़ है तो भीड़ में वो ये पहचान करके कि ये लड़की है इसलिए इसलिए मैं बर्बरता करूँ, ये
लेकिन पांच मीडिया कर्मी और पांच फ्लैशेस, पांच कैमरा सेंटर उस लड़की पर फोकस हैं, उस वक्त एक एसएचओ क्यों नहीं देख पा रहा?
नहीं तो वो तो मीडिया देख रहा है, पुलिस वाला थोड़ी देख रहा है। मीडिया का तो काम यही है, मीडिया का मीडिया का काम मीडिया की नेगेटिविटी है, और मीडिया तो उस लड़की पे फोकस कर रहा होगा, उसी भीड़ पे फोकस कर रहा होगा जहाँ हजारों लड़के लड़कियां खड़े हैं, तो पुलिस को लाठी चार्ज का आदेश मिला, पुलिस लाठी बरसाएगी, पुलिस लाठी भांजेगी, और वो किसके लगती है ये देख के थोड़ी है। आप बताइए मेरे को, इसको आप जस्टिफाई कैसे करोगे?
तो पुलिस जो है वो आर्टिकल अनुच्छेद जो तीन है यूएसडीआर और अनुच्छेद पाँच है, दोनों का वायलेशन करती है, अनुच्छेद इक्कीस का वायलेशन भी करती है, जो आम शिकायत है पुलिस की। और अनुच्छेद तीन में लिखा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को जीवन का अधिकार है, कस्टोडियल डेथ की बात हम पहले ही कर चुके हैं, स्वाधीनता की बात कर चुके हैं और वैयक्तिक सुरक्षा की बात कर चुके हैं। लेकिन इसमें ये शारीरिक यातना जो है, ये एक सबसे बड़ा मुद्दा है जो बहुत पहले से ही भारत में इसको बैन किया गया है और एक सौ चवालीस देशों ने इसमें स्वीकृति भी है, भारत भी उसका मेंबर है, लेकिन फिर भी पुलिस जो है उसको ये तरीके क्यों अपनाने पड़ते हैं? क्या पुलि, पुलिसिंग सही नहीं है, मोरल पुलिसिंग क्यों नहीं है?
देखिए, ऐसा है कि आप ये बताओ, आज किसी के साथ में धोखाधड़ी हो गई, बड़ी रकम है, छोटी रकम है, दस बीस लाख की हो गई, मुलजिम ये कह रहा हमने लिए हैं, बरामद नहीं कराऊंगा, तो आप बताइए क्या साधन है पुलिस के पास? क्या उसके पास पुलिस मंत्र, कौन सा मंत्र पड़ेगी जिससे वो पैसे उसके बरामद हो जाए? बताइए मेरे को। और जो आदमी पीड़ित है उसकी उसकी मनोदशा देखिए आप। जो आदमी पीड़ित है, जिसके साथ में गलत हुआ है, जिसके साथ धोखाधड़ी हो गई, जिसके साथ घर में चोरी हो गई, सोना लुट गया, चांदी लुट गई, केस लुट गया, वो तो चाहता है पूरी बरामदगी करे। और कानून कहता है कि इसके साथ में बिल्कुल इसके साथ में आप कुछ मत करिए, ये तो वीआईपी ट्रीटमेंट करिए, तो कैसे संभव है? सख्ताई तो करेगी पुलिस।
लेकिन ये आप ही की बात का विरोधाभास है। पत्रकारिता में एक चीज़ ये भी ढूंढी जाती है।
क्या
आप कह रहे थे कि हम नहीं किसी को मारते हैं, किसी को पीटते नहीं हैं, लेकिन जब आप दूसरी बात में ये स्वीकार भी कर रहे हैं कि ऐसा करना पड़ता है,
करना पड़ता है और करना चाहिए। इस बात के लिए आपकी अपराधियों के प्रति सहानुभूति क्यों है? आप पत्रकार महोदय मेरे को ये बताइए। अब आप अपराधियों के प्रति जो सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं, जैसे कोर्ट में वकील खड़े होते हैं, हम जाते हैं तो हमारे को ऐसा लगता है कि हम गुनाहगार हैं, हमारे साथ में ऐसा व्यवहार होता है, वकील हमारे खिलाफ आते हैं, पत्रकार हमारे खिलाफ आते हैं, ऐसा क्यों? आपकी सहानुभूति क्यों है? ये मेरे को ये बता दीजिए अपराधियों के प्रति।
नहीं, हम सिर्फ जनता की तरफ से कई बार लोग ऐसा जानना चाहते हैं कि पुलिस ऐसा क्यों करती है, लेकिन पत्रकार आपसे पूछें, पत्रकारों का काम है, जनता सीधा आपसे नहीं पूछ सकती है।
हाँ, क्यों नहीं पूछ सकती?
पत्रकार क्योंकि क्योंकि पुलिस पुलिस से अगर सीधे जनता इंटरेक्ट कर पाती तो शायद हमारे वाले सवालों की फहरिस्त ही आपके पास नहीं पहुंचती।
सीधा गेट खुले हैं, कोई भी जाए। नहीं नहीं, ऐसी ऐसी कोई बात नहीं। आप जाइए थानों में, किसी थाने में जाइए और सब आपसे बहुत अच्छा व्यवहार करेंगे। और मैं आपको अभिषेक जी ये भी बताऊं कि इस टाइम पुलिस डिपार्टमेंट है वही कुछ कर काम है वो सही ढंग से और राउंड द क्लॉक कर रही हैं, नियमानुसार कार्रवाई कर रही है पुलिस, नियमानुसार काम कर रही है। इसके बावजूद ये हो रहा है कि ज्यों-ज्यों दवा की मर्ज बढ़ता गया।
हम ये मानते हैं कि पुलिस और किसी भी डिपार्टमेंट से ज़्यादा काम कर रही है, ओवरलोड है, लेकिन जनता इस बात को नहीं समझ पाती है, ठीक है। तो जनता जनता को आप ही लोग ये बताएं तो ऐसे कौन से डेवलपमेंट लाए जा सकते हैं जिसके प्रति पुलिस और आम जनता इंटरेक्ट कर पाए सही ढंग?
ये तो जनता को अपनी सोच बदलनी पड़ेगी, जनता को मानसिकता पुलिस के खिलाफ है जो बदलनी पड़ेगी। आपको बताऊं कि किसी भी सभ्य समाज की कल्पना ही नहीं की जा सकती पुलिस के बिना।
और वो पुलिस जो रात दिन आपकी सेवाएं कर रही है उसके खिलाफ लोग एक मिनट में सड़क पे आ जाते हैं। यदि किसी के साथ में सख्ताई बरत ली तो पुलिस ने बर्बरता कर ली, पुलिस ने पाशविकता कर ली, पुलिस ने थर्ड डिग्री इस्तेमाल कर लिया, ये सब रटे रहे शब्द हैं। मैं मेरा अनुभव बताता हूँ कि पुलिस थाने के खिलाफ कोई प्रदर्शन हो रहा है तो उसमें वही लोग आएंगे जो आपराधिक मानसिकता के हैं, चोर हैं, उचक्के हैं अधिकतर, या उसके दोस्त आएंगे जिसको पुलिस ने किसी ने पकड़ करके जेल भेजा हुआ है तो उसके संगठन के लोग आएंगे। कोई भला आदमी पुलिस के खिलाफ मैं नहीं मानता कि कभी कोई एजिटेशन किया है।
लेकिन भारत सरकार में आपका भरोसा तो होगा। अमित शाह, अभी अभी अमित शाह ने, भारत के गृह मंत्री ने कहा है कि भार-, भारतीय पुलिस जो है उसके ये जो क-, कार्यशैली है, उनके कहने का मतलब सीधा टॉर्चर से हम अगर बात करें, जोड़ कर देखें तो इस तरह के पुराने मेथड नहीं चलेंगे। तो किस तरह की नई पुलिस की कल्पना करते हैं आप?
नहीं, पुलिस का सोच ये है कि आधुनिक युग है, इसके अंदर आप आधुनिक तकनीक इस्तेमाल करें, जहाँ तक संभव हो वो करती है पुलिस, करती है। लेकिन मैंने आपको कहा कि चोरी ने, चोर ने चोरी कर ली, अब उसको बरामद की क्या, कौन सी आधुनिक आप करोगे?
लेकिन जब गृह मंत्री कहते हैं तो आपको मेथड्स तो फिर हटाने पड़ते।
वो, वो गृह मंत्री ऊंचे आदमी है, उनके लेवल की बातें तो मैं आपको कैसे बताऊं कि मैं तो उस बात को अब कही कही होगी, अपने किस परिप्रेक्ष्य में कही है वो जाने, मैं मेरा परिप्रेक्ष्य जानता हूँ।
शराब की दुकानें हैं तो उनके सामने से पुलिस आठ बजे बाद में भी निकलती है, देखती है शराब की दुकानें खुली हुई हैं, तो आप कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं?
मैं आपको बताऊं, इस अब बताता हूं मैं, एक्सटॉर्शन is separate word.
बंदी जैसा एक शब्द भी है, एक्सटॉर्शन।
मैं आपको बताऊं कि पुलिस जो है के पास एक हज़ार काम है और दारू के लिए एक सेपरेट डिपार्टमेंट बना हुआ है, उसकी पुलिस उसके पास है, एक्साइज डिपार्टमेंट बना हुआ है, उसकी पुलिस भी उसके पास है, उसकी हवालात उसके पास है, सब काम उसके पास है। पुलिस क्यों नहीं, आम जनता क्यों नहीं कहती उनको? दूसरी बात, पुलिस कैसे कार्रवाई करेगी? दारू के ठेके के अंदर पुलिस प्रवेश नहीं कर सकती है। गवर्नमेंट ऑफ Rajasthan का परिपत्र है कि police officer, constable to officer are not authorised to enter in the shop. कैसे कार्रवाई करेगी? दूसरी बात, दारू पीने वाले आठ बजे बाद ही पीते हैं, ये डिफेक्टिव आदेश गवर्नमेंट के हैं, पुलिस के क्या है? मैं तो मेरा सोच है, मेरा ये व्यक्तिगत मत है कि दारू को आप आठ बजे का कौन सा वो है, ऐसा कौन से शास्त्रों में लिख दिया कि आठ बजे बाद में दारू नहीं बिकेगी, और बिक भी बिक भी रही है। जो आदेश पालना नहीं हो रही जिस आदेश की, वो आदेश निकालना ही नहीं चाहिए गवर्नमेंट को। और दारू गवर्नमेंट बेच रही है, पब्लिक पी रही है, किसको दिक्कत है? गवर्नमेंट को रेवेन्यू आ रही है। एक प्रेस्टीज पॉइंट बना लिया कि दारू साहब आठ बजे बाद दारू बिकती है, कौन सा गुनाह है? कि बोलो बताओ मेरे को कौन सा गुनाह है? कानून का है और किसी का नहीं है। दारू जबरदस्ती किसी को थोप नहीं रही है कि आप जाओ ठेके पे जाओ और बोतल खरीदो, जबरदस्ती किसी को कहती नहीं गवर्नमेंट की आप पियो।
बेचने वाले बेच रहे हैं, खरीदने वाले खरीद रहे हैं, पीने वाले पी रहे हैं।
तो पुलिस अनदेखी करेगी, मतलब आबकारी के आने तक अनदेखी।
ये मेरा मेरा व्यक्तिगत सोच है, पुलिस तो कर ही रही है। आपको ये मैं क्लियर कह देता हूँ, जो ये थोड़ा बहुत भय बना हुआ है ये पुलिस की वजह से ही है, आबकारी डिपार्टमेंट की वजह से नहीं है। लेकिन दारू के जो समय है उसके ऊपर गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, बढ़ाना चाहिए। और मेरा प्रैक्टिकल अनुभव है कि कोई पत्रकार हो चाहे कोई पब्लिक का आदमी हो, ज़्यादा दारू ठेके पे जाके कहता है उधार मांगता है, वो मना कर देता है तो टेलीफोन कर देता है, साहब साढ़े आठ बज गए थे तो दारू बेच रहा है। कुल मिला के बात होती है यूँ, ऐसी कोई बात नहीं है।
अगर आप सरकार को डिफेक्टिव, उनके आदेशों को डिफेक्टिव मानते हैं तो भी Rajasthan में मेडिकेटेड नशा भी बिक रहा है, आप, आप तो उस इलाके में रहकर आए हैं।
देखिए, उसमें ऐसा है कि आज के चार साल, लगभग चार साल पहले डोडा बेचने पे गवर्नमेंट ने प्रतिबंध लगा दिया। ज्यों ही गवर्नमेंट ने प्रतिबंध लगाया, डोडा की माफिया पनप गए और इसके अंदर मार्जिन बहुत ज़्यादा है। गवर्नमेंट पाँच सौ रुपये किलो डोडा बेचती थी, आज गंगानगर हनुमानगढ़ में पाँच हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये किलो बिक रही है, तो ये मार्जिन बढ़ गया। इसके ऊपर प्रतिबंध लगा, खुली छूट नहीं दी गई, तो मेडिकेटेड नशा आ गया। मेडिकेटेड नशा आने के बाद में वहाँ की जवानियाँ बर्बाद हो रही हैं। स्पेशली गंगानगर और हनुमानगढ़ में युवा बहुत ही ज़्यादा कैप्सूल वगैरह का नशा करते हैं, जो स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है। डोडा बेचने का साइड इफेक्ट, नहीं बेचने का साइड इफेक्ट आया कि मेडिकेटेड नशा पनप गया।
आपके हिसाब से डोडा बे, बेचा जाना चाहिए,
नहीं बेचा वो तो गवर्नमेंट का निर्णय है, लेकिन मेरा व्यक्तिगत ये है कि डोडा बेचने से एक साइड इफेक्ट इतने आ गए कि डोडे तो उतने ही बिक रहे हैं, महंगे बिक रहे हैं, खरीदार है वो महंगा ले रहा है।
उसकी वजह से मेडिकेटेड नशा फैल रहा है।
हमें मैं हमें कह रहा हूँ कि ये इस गवर्नमेंट के जो डिफेक्टिव आदेश हैं उसकी वजह से पालना भी नहीं हो रही है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश में बजरी नहीं बिकनी चाहिए। आप आप अपने शहर में जाके देखिए कितने निर्माण कार्य चार चल रहे हैं और धड़ल्ले से बजरी आ रही है, बजरी आ रही है, उपभोक्ता मर रहा है। उपभोक्ता को तो पहले ट्रक जो दस हज़ार में आ रहा था वो चालीस हज़ार में बिक रहा है, मिल रहा है, लेकिन नशा इससे बंद तो नहीं हुआ, इससे निर्माण कार्य बंद नहीं हुआ, बजरी सप्लाई बंद तो नहीं हुई, खनन बंद तो नहीं हुआ, तो ये डिफेक्टिव आदेश ही हैं।
तो आपके हिसाब से पुलिस पूरी तरह से चाक चौबंद है, छवि स्वच्छ है, तो आम जनता तक आखिरी बार जो इंटरेक्शन को लेकर जो उनमें गफलत रहती है, गलतफहमियां रहती है, उनके लिए कोई मैसेज अगर आप देना चाहें।
मैं आपको पुनः कह रहा हूँ कि पुलिस डिपार्टमेंट Rajasthan का सबसे चाक चौबंद है, सबसे ज़्यादा काम करता है, सबसे ज़्यादा उसके पास मैनर्स हैं। आप किसी भी थाने में टेलीफोन करिए, हमारे सिपाही का ये आएगा, sir good morning sir, good afternoon sir, मैं कांस्टेबल फला निवेदन कर रहा हूँ। आप रोडवेज में टेलीफोन करिए, बिजली विभाग में टेलीफोन करिए, पहले तो उठाएगा ही नहीं कोई, उठाएगा तो बदतमीजी करेगा। और कुछ उसको पूछ लिए, पूछ लिया कि भाई जयपुर बस कितनी बजे जाएगी, तो वो जा रही है, खड़ी है, और रख देता है, वापस वो जवाब ही नहीं सुनता है। साफ सफाई का देख लो आप, किसी भी थाने में मैं दे रहा हूँ, एक पैसा साफ सफाई का नहीं आता, मेंटेनेंस का नहीं आता, और बाकी सब डिपार्टमेंट्स में आता है। इसके बावजूद थानों की दशा जाके देखिए, शाम चमकते हुए मिलेंगे आपको। बहुत अच्छा मेंटेनेंस करके रखते हैं, बहुत अच्छा आवभगत करते हैं। और किसी भी विभाग के अंदर आपको, आप जाके देख रहे हैं, आपको चाय पानी की व्यवस्था नहीं करेंगे, थाने में आपको जरूर मिलेगी।
तो आप हमारे साथ में जुड़े और जनता को वो सब कुछ बताया जो अक्सर आपसे पूछे जाने से पूछा पूछा नहीं जाता है आपसे, झिझकती है जनता आपसे पूछने से। लेकिन शायद इसके बाद में जनता पुलिस के बारे में अपनी राय को बदलेगी। जितने भी लोग इसको देखेंगे वो अपनी राय पुलिस के लिए बदलेंगे, ऐसा भरोसा हम करते हैं। बाकी आपके चुनाव पर, आपके निर्णय पर तय होगा। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए, देखते रहिए और धमचेक मचाते रहिए।